Hey guys, welcome to my channel. कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। सो, आज के वीडियो में यस हम बात करेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी या यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली की। सो लास्ट मंथ हमने एक वीडियो डिस्कस किया था डीयू के एडहॉक पैनल से रिलेटेड। तो यस न्यूज़ या नोटिस आई कैन से कि आता है एम्पैनलमेंट के लिए। तो दो सब्जेक्ट्स हमने डिस्कस किए थे, sociology and education, right. So अभी और भी जो सब्जेक्ट्स थे उनसे रिलेटेड अपडेट है, उनके एम्पैनलमेंट के लिए या पैनल क्रिएट करने के लिए एडहॉक पैनल के लिए नोटिस आया है। और आप में से जो भी उस डिपार्टमेंट का है और जो भी इंटरेस्टेड हों कि डीयू या उनके जो भी कॉलेजेस हैं उनमें टीचिंग का एडहॉक पे, एडहॉक बेसिस पे अगर आप इंटरेस्टेड हों तो आप अप्लाई भी कर सकते हैं, ठीक है। तो ये बेसिकली आपका नाम उनके एडहॉक पैनल में आ जाएगा। देन जब पोस्ट आएगी एडहॉक बेसिस पे तो आप अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होंगे, राइट। सो चलिए हम देखते हैं कि अभी जो नोटिस है वो किस किस डिपार्टमेंट से आया हुआ है, right. So first of all आपको इनके होम पेज पे विजिट करना होगा या वेबसाइट पे, जो कि यस है D U dot A C dot in. Wait, so yes D U dot A C dot in है। एंड इसके बाद आपको वर्क विद डी यू वाला जो सेक्शन होता है उस पर ओपन करना है, उसे क्लिक करके ये पर्टिकुलर पोर्टल या वेब पेज ओपन होगा। सो यहाँ पे you can see work with D U, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ऑप्शंस हैं। सो एडवर्टीजमेंट आते रहते हैं जो भी कॉलेजेस से, उनसे रिलेटेड ऑप्शन है। उसके बाद जो बाकी ऑप्शंस हैं वो भी गिवन है। सो आप इसको देख सकते हैं। तो हम बात करेंगे एडहॉक नोटिसेस की। इसमें आप देखेंगे कि यहाँ पे अलग-अलग डिपार्टमेंट्स की तरफ से नोटिस आया हुआ है। सो, जो डेट्स अभी बची हुई हैं और वो सारी इन्फॉर्मेशंस हैं। So first of all sociology हमने डिस्कस किया था, उसकी जो लास्ट डेट है उन्हें एक्सटेंड कर दिया गया। और अभी अगर आप SOCIOLOGY डिपार्टमेंट के हैं, आप एडहॉक पैनल में चाहते हैं अपना नाम एंटर करवाना, तो आप अभी भी एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। जो लास्ट डेट है वो है twenty eighth of June, okay. So इसे सिंपली क्लिक करेंगे, देन नोटिस का वो पोर्टल लिंक ओपन होगा जिसके थ्रू आप नोटिस डाउनलोड कर सकते हैं। फिर नोटिस में आपको लिंक मिलेगी जिसके थ्रू आपको अप्लाई करना है, ओके। हम किसी भी एक दो डिपार्टमेंट का फॉर्म ट्राई करेंगे कि अभी देख भी लें। Then department of English, so इनकी लास्ट डेट है थर्टी जून, राइट। सो आप भी एक बार चेक कर लीजिएगा अगर आप इंग्लिश डिपार्टमेंट के हैं, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है department of electronic sciences, then next department of mathematics. So इनकी डेट आई थिंक एक दो दिनों में ही है, ट्वेंटी फिफ्थ जून है आई गेस। सो आप देख लीजिएगा, अभी हम इसको ज़रूर ओपन करेंगे। डिपार्टमेंट ऑफ ELECTRONIC SCIENCES की भी थर्टी जून है। उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ HISTORY के लिए लिखा हुआ है, ठीक है, नोटिस। तो ये पहले आया हुआ था बट उसे कैंसिल किया गया को पैंडमिक की वजह से, अभी फिर से ओपन हुआ है, राइट। उसके बाद आई थिंक हाँ मॉडर्न इंडियन लैंग्वेजेस की डेट्स अभी नहीं बची हैं, बट डिपार्टमेंट ऑफ BIOCHEMISTRY के पैनल के लिए अभी भी आप अप्लाई कर सकते हैं थर्टी जून तक, आई कैन आई गेस।
बाकी भी जो डेट्स हैं वो ओवर हो चुकी है, बट एक बार अगर आपके डिपार्टमेंट का कहीं पे मेंशन हो तो आप देखिएगा, ठीक है। तो चलिए हम सबसे पहले MATHS डिपार्टमेंट का जो नोटिस है उसे ओपन करते हैं और उसे देखते हैं। सो yes, ये है वो notice dated tenth of June 2021। So online applications are invited through Google form from fresh applicants for empanelment in the ad hoc panel, ठीक है। देन देख सकते हैं आपकी जो लास्ट डेट है वो है twenty fifth of June 2021। तो जो भी कैंडिडेट एलिजिबल हैं और चाहते हैं अपना नाम पैनल में एंटर करवाना, सो आप अप्लाई कर सकते हैं ट्वेंटी फिफ्थ जून तक। सो ये जो नोटिस था वो बेसिकली ये जो पैराग्राफ था उसमें ये बोल रहे हैं कि जो लास्ट टाइम जिनका नाम है एडॉक पैनल में 2020 और 2021 सेशन के लिए, उनका जो है नाम अभी भी रहेगा, उन्हें फिर से अप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है। इस particular academic session that is 2021-2022 में भी उनका नाम एक तरह से कैरी फॉरवर्ड है, ठीक है। ये सिर्फ न्यू एप्लीकेंट्स के लिए है। ये है लिंक जिसके थ्रू आपको अप्लाई करना होगा, तो आप देखिएगा, आई विल ट्राई कि इसे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँ एंड बाकी जो भी इन्फॉर्मेशन है आप उसे देख सकते हैं। सो येस, सिंपल सा फॉर्म होता है, डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने होते हैं और नाम आपका एंटर हो जाता है। अब हम फिर से इनकी वेबसाइट पर विजिट करते हैं। देन ये नेक्स्ट है BIOCHEMISTRY वाला। सो इसमें क्योंकि आपको हार्ड कॉपी सबमिट करनी है इस वजह से आई थॉट, और ये एंड में भी था तो इसलिए इसे ओपन किया है। सो आप देख सकते हैं कि एप्लीकेशंस इनवाइट किए गए हैं, आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए सबसे पहले अप्लाई करने के बाद आपको मेल में भेजना होगा, ठीक है, सॉफ्ट कॉपीज़, राइट, इन प्रॉपरली पढ़ लीजिएगा, राइट। उसके बाद आपको ये जो सॉफ्ट कॉपी है इसमें आपको अपना बायोडेटा भी भेजना होगा, राइट। उसके बाद है हार्ड कॉपी, सो आपका बायोडेटा प्लस जो एप्लीकेशन फॉर्म है, बाकी सारे सर्टिफिकेट्स हैं उनकी photo copy, self attested photo copies, ये सभी आपको सील्ड एनवेलप में भेजनी होगी इस पर्टिकुलर एड्रेस पे, ठीक है। एंड यहाँ पे है कि जो एप्लीकेशन है it should reach on और बिफोर थर्टी जून, और उसके बाद अगर मिलता है तो वो एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। And also one more thing कि अगर आप सिर्फ हार्ड कॉपीज़ भेज दें और ईमेल ना भेजें तो वो भी कंसिडर नहीं किया जाएगा। So email is must, email तो आप अप्लाई करने के बाद जि-, जि-, जितनी जल्दी हो भेज दीजिए। देन थर्टी जून से पहले आपका हार्ड कॉपीज़ भी सबमिट हो जानी चाहिए। सो यस, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन। बाकी आप जो डिपार्टमेंट्स हैं, अगर आपका कंसर्न डिपार्टमेंट है तो आप उससे रिलेटेड नोटिस देख लीजिएगा। थोड़ी थोड़ी डिफरेंसेस होते हैं कई बार और ऑब्वियसली लिंक भी डिफरेंट होगा अप्लाई करने के लिए या एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने के लिए। सो आई विल ट्राई कि अगर लिंक है गूगल फॉर्म की तो वो आपको मिल जाए डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन चेक कर लीजिएगा। एंड वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो आप इसे लाइक शेयर कर सकते हैं एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो दैट इज़ इट, ये था आज का वीडियो एंड ये थी आज की information. Thank you so much for watching.